आज की इस वीडियो में हम Flucobig 200 mg tablet के बारे में बात करने वाले हैं, जिसका उपयोग fungal infection की समस्या को दूर करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। इस वीडियो में हम जानेंगे कि ये टैबलेट कैसे काम करती है, कहाँ इसका इस्तेमाल होता है, क्या-क्या इस टैबलेट के बेनिफिट्स और क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट है जो देखने को आपको मिलते हैं। इससे पहले आपसे एक छोटी सी इसी रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। टोरेंट फार्मा जो है ये टैबलेट को बनाती है, वन स्ट्रिप की ये टैबलेट रहती है और मार्केट price की बात करें तो सत्रह रुपये जो है इसमें मार्केट price आपको रहती है। इसमें मौजूद कंटेंट की बात करें तो इसमें मौजूद कंटेंट आपका फ्लूकोनाजोल I P दो सौ एम जी टैबलेट इसमें जो है मौजूद कंटेंट होते हैं। ये कंटेंट जो है आपके ये इस इसके यूजेस की बात करें कि फ्लूकोनाजोल 200 सौ एम जी टैबलेट की यूज जो है, Flucobig 200 mg tablet की यूज जो है वो किस किस चीज़ में की जाती है, तो इसका उपयोग जो है fungal infection मीन्स फंगस के कारण जो इन्फेक्शंस हो जाते हैं, जो स्किन्स पे फंगल के द्वारा इन्फेक्शंस हो जाते हैं, तो वैसे फंगस के इलाज के लिए जो है Flucobig 200 mg tablet का यूज जो है वो किया जाता है। इसके अलावा आपको जो है क्रिप्टोकोकोसिस, ये इसमें इसमें भी जो है Flucobig tablet 200 mg इसका उपयोग जो है वो किया जाता है। ये क्या होते हैं कि जो स्किन्स होते हैं, स्किन्स पे जो है वो fungal infection हो जाते हैं उस टाइप के वो। इसके अलावा कैडिडी इसके अलावा कैडिडियासिस, ये जो है आपके ये भी एक तरफ का इन्फेक्शन होता है। इसके बाद एथलीट फुट, जो हमारे पैर के अंगूठे होते हैं, इसका उंगलियां होती हैं, उसमें जो है फंगल के द्वारा इन्फेक्शन हो जाते हैं, तो उसमें भी ये टैबलेट का यूज़ किया जाता है। इसके अलावा रिंग बम हो जाते हैं, जैसे खुजली, दाद, खाद, खुजली, ये सब में ये सब कुछ है। जैसे रिंग बम हो जाते हैं मीन्स कि वहाँ पे किसी स्किन पे वो इन्फेक्शंस हो जाते हैं, नाखून में इन्फेक्शंस हो जाते हैं। इसके अलावा यूटीआई में इन्फेक्शंस हो जाते हैं, तो इस सब ये सब में जो है Flucobig tablet का यूज़ किया जाता है। अन्य उपयोग जानने के लिए आप अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट की सलाह ज़रूर ले सकते हैं। बात करते हैं इस टैबलेट के डोजेज़ की कि ये टैबलेट जो है आपको कैसे उपयोग करना चाहिए, कौन-कौन लोगों को ये टैबलेट जो है वो लेनी चाहिए। तो ये टैबलेट को लेने से पहले आपको अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट से इसकी सलाह ज़रूर लेनी चाहिए, ताकि वो जो है आपको आपकी एज या सेक्स के अनुसार आपकी एज कितनी है, आपको कितनी क्वांटिटी में जो है मेडिसिन लेनी है, वो आपको इसके dose आपको बता पाएँ। बात करते हैं इस टैबलेट के साइड इफ़ेक्ट की, क्या-क्या side effect जो है आपको देखने को मिल सकते हैं।
तो कोई भी मेडिसिन होती है तो उसके साइड इफ़ेक्ट ज़रूर होते हैं और इस चीज़ की ध्यान रखनी चाहिए आपको। इसमें जो है मिचली हो सकती है, आपका मन जो है मिचला सकता है। इसके अलावा उल्टी, पेट दर्द, दस्त, सिर दर्द, घबराहट, ये सब कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट आपको देखने को मिल सकते हैं। अगर कोई भी साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलता है तो आपको तुरंत अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट से सलाह ज़रूर लेनी चाहिए। प्रिकॉशन कौन कौन सी आपको रखनी चाहिए, सावधानियाँ कौन कौन सी बात की रखनी चाहिए। अगर आपको साइड इफ़ेक्ट है, इसमें मौजूद कंटेंट से एलर्जी है या फिर आप पहले से कोई और मेडिसिन जो है यूज़ कर रहे हो तो उसके बारे में अपने डॉक्टर को सलाह ज़रूर दें। इसके अलावा आपको लीवर या किडनी की प्रॉब्लम है तो भी आप जो है लेने से पहले, इसके बाद प्रेग्नेंट वुमेन है तो उनको भी लेने से पहले डॉक्टर की सलाह ज़रूर लेनी चाहिए और ये जो है अल्कोहल के साथ इस टैबलेट का यूज़ नहीं करना चाहिए। ये थी इन्फॉर्मेटिव।